नमस्कार, स्वागत है आपका en hindi पर। आज है उनतीस मार्च दो हज़ार बाईस और हिमाचल प्रदेश की आज की सबसे बड़ी खबरें हम आपके लिए लेकर आए हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं जुड़े चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलें। पेश है आज की सबसे बड़ी खबरें। हिमाचल सरकार का फैसला, दो साल का अनुबंध सेवाकाल पूरा करने वाले कर्मचारी इकतीस मार्च को होंगे नियमित। हिमाचल प्रदेश में इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक दो साल का अनुबंध सेवाकाल पूरा करने वाले कर्मचारियों को नियमित किया जाएगा। कार्मिक विभाग ने सोमवार देर शाम इस संदर्भ में सभी प्रशासनिक सचिवों, विभागाध्यक्षों और जिला के उपायुक्तों को पत्र जारी कर दिया है। प्रदेश सरकार ने चार वर्ष का सेवाकाल पूरा करने वाले दैनिक वेतन भोगी कर्मचारियों को भी नियमित करने का फैसला लिया है। इन्हें रिक्त स्थान उपलब्ध होने की शर्त पर ही नियमित किया जाएगा। दैनिक वेतन भोगी कर्मचारियों की चार साल की नियमित सेवाएं होनी चाहिए। एक कैलेंडर वर्ष में दो सौ चालीस दिन की सेवाएं होनी चाहिए। जनजातीय क्षेत्र किन्नौर, स्पीति, भरमौर में एक सौ अस्सी दिन, लाहौल और पांगी में एक सौ साठ दिन की सेवाएं अनिवार्य है। खबर हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी से, बारहवीं कक्षा पास युवाओं को निःशुल्क मिलेगा बार क्लर्क का प्रशिक्षण। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय में पहली बार बारहवीं कक्षा पास युवाओं में कौशल विकास और उन्हें रोजगार के लिहाज से तैयार करने के लिए बार क्लर्क का प्रशिक्षण दिया जाएगा। दो महीने के सर्टिफिकेट कोर्स को विश्वविद्यालय का विधि विभाग करवाएगा। कोर्स निःशुल्क होगा। विभागाध्यक्ष और विधि डीन प्रोफेसर रघुवेंद्र सिंह इसके नोडल अधिकारी होंगे। कौशल विकास निगम के सहयोग से करवाए जाने वाले इस कोर्स में कुल तीस सीटें रहेगी। इसके लिए बारहवीं कक्षा पास युवा पात्र होंगे। आवेदन अधिक आने की सूरत में जमा दो की मेरिट तैयार कर बैच को चुना जाएगा। इस दो माह के कम अवधि के कोर्स को पूरा करने वाले युवाओं को न्यायालय और अधिवक्ताओं के पास कार्य करने वाले क्लर्क का काम सिखाया जाएगा। इसमें केस को अदालत में पेश करने से पूर्व की जाने वाली तैयारी सहित पूरे डॉक्यूमेंट को बनाने, कोर्ट की भाषा और इसमें प्रयोग किए जाने वाले शब्दों और केस से संबंधित प्रक्रिया को समझाया जाएगा। जल शक्ति मंत्री महेंद्र सिंह ठाकुर बोले, आउटसोर्स कर्मचारियों की मांगों के लिए तैयार होगा दस्तावेज। चुनावी साल में आउटसोर्स कर्मचारियों के लिए नीति निर्धारण को गठित cabinet सब कमेटी की बैठक में कर्मचारियों ने स्थायी नीति और संबंधित विभागों में समायोजित करने की सरकार से मांग की है। बैठक कमेटी के अध्यक्ष जल शक्ति मंत्री महेंद्र सिंह ठाकुर की अध्यक्षता में सोमवार को सर्किट हाउस मंडी में हुई। इस दौरान उन्होंने सभी संगठनों को मिलकर राज्य स्तर की एक संचालन समिति बनाने के निर्देश दिए हैं।
जो cabinet सब कमेटी के साथ अगले दौर की बैठक में चर्चा करेगी। मंत्री ने कहा कि cabinet सब कमेटी सभी आउटसोर्स कर्मचारियों से प्राप्त सुझावों और प्रस्तावों पर गहनता से विचार करेगी। इसे लेकर एक दस्तावेज तैयार किया जाएगा, जिस पर आगे फिर आउटसोर्स कर्मचारियों की संचालन समिति से चर्चा होगी। इसके अलावा कर्मचारी जो सुझाव देना चाहे भी दस अप्रैल से पहले विस्तृत तौर पर लिखित में समिति को सौंप दे, ताकि उन्हें भी ड्राफ्ट में जगह दी जा सके। बैठक में आउटसोर्स कर्मचारी महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष शैलेंद्र शर्मा, उपाध्यक्ष पवन शर्मा, ईसु मेहता, महासचिव अवधेश सरोज, मीडिया सचिव हेमकृष्ण ने सुझाव दिए हैं। मंत्री ने कहा कि सरकार राज्य के सभी आउटसोर्स कर्मचारियों के सुरक्षित भविष्य को लेकर गंभीर है। इसके लिए सभी दिक्कतों को दूर कर कोई रास्ता निकाला जाएगा। खबर हिमाचल हाईकोर्ट से, सरकारी खाते से मंत्रियों विधायकों के आयकर भुगतान के खिलाफ दायर याचिका पर सरकार को नोटिस। हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने सरकारी खजाने से मंत्री और विधायकों के आयकर भुगतान को असंवैधानिक घोषित करने के लिए दायर याचिका पर राज्य सरकार को नोटिस जारी कर जवाब तलब किया है। मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद रफीक और न्यायमूर्ति ज्योत्सना रिवाल्दुआ की खंडपीठ ने यशपाल राणा और अन्य की ओर से दायर याचिका पर यह आदेश पारित किया है। याचिकाकर्ता के अनुसार विधानसभा सदस्यों को भत्ते और पेंशन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर के तहत दी गई छूट असंवैधानिक है। इसके तहत विधानसभा सदस्यों और मंत्रियों को उनकी ओर से अर्जित आय पर विभिन्न भत्तों और लाभों के साथ आयकर का भुगतान करने की छूट है। मंत्रियों के वेतन और भत्ते हिमाचल प्रदेश अधिनियम दो हज़ार के कुछ प्रावधान भी असंवैधानिक है, जिसके आधार पर मंत्रियों को उनकी ओर से अर्जित आमदनी पर आयकर का भुगतान करने की छूट दी गई है। याचिका में कहा गया कि राज्य सरकार इन अधिनियमों में प्रावधान को शामिल करने की तिथि से विधायकों और मंत्रियों के आयकर का भुगतान कर रही है। याचिकाकर्ताओं ने कोर्ट से प्रार्थना की है कि वे हिमाचल प्रदेश विधानसभा सदस्यों के भत्ते और पेंशन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर की धारा छह ए को असंवैधानिक ठहराते हुए रद्द किया जाए। इसके तहत विधानसभा सदस्यों को देय वेतन और प्रतिपूरक निर्वाचन क्षेत्र, डाक सुविधाएं, टेलीफोन भत्ते, अन्य अनुलाभ पर देय आयकर का भुगतान राज्य सरकार की ओर से करने का प्रावधान किया गया है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश अधिनियम दो हज़ार की धारा बारह के तहत एक मंत्री को देय वेतन और भत्ते और उससे स्वीकार्य सुसज्जित घर और अन्य लाभों पर आयकर की अदायगी राज्य सरकार कर रही है। याचिकाकर्ताओं ने इसे भी असंवैधानिक घोषित करने की मांग की है। नेता प्रतिपक्ष मुकेश अग्निहोत्री बोले, अब सीएम जयराम को आराम करने की जरूरत, आने वाला है Congress का समय। नेता प्रतिपक्ष मुकेश अग्निहोत्री ने प्रदेश सरकार को कई मामलों पर जमकर आड़े हाथों लिया है। सोमवार को ऊना जिला मुख्यालय के सर्किट हाउस में आयोजित प्रेस वार्ता के दौरान नेता प्रतिपक्ष ने प्रदेश सरकार पर एक के बाद एक कई आरोप लगा डाले। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर अब थक चुके हैं, उन्हें अब आराम करना चाहिए। आने वाला समय हिमाचल में Congress का है और Congress प्रदेश में मजबूत सरकार बनाकर जनता को भाजपा के कुशासन से मुक्ति दिलाएगी।
सरकारी आदेश, किसान सम्मान निधि लेने के लिए पूरी करनी होगी के वाई सी की औपचारिकता। हिमाचल के साढ़े नौ लाख कृषकों को किसान सम्मान निधि की राशि हासिल करने के लिए के वाई सी की औपचारिकताएं पूरी करनी होगी। केंद्र सरकार की ओर से किसानों के खातों में किसान सम्मान निधि की ग्यारहवीं किस्त जारी की जानी है। केंद्र सरकार ने फर्जी तरीके से सरकार से वित्तीय मदद लेने वालों पर नकेल कसने की तैयारी कर ली है। राज्य में आयकरदाता किसान भी केंद्र सरकार से दो दो हजार रुपए की किस्त ले रहे हैं। ये मामला प्रकाश में आने के बाद ऐसे लोगों की वित्तीय मदद बंद कर दी गई थी। सरकारी आंकड़ों के अनुसार प्रदेश में वर्तमान में साढ़े नौ लाख पात्र किसान केंद्र सरकार से सम्मान निधि ले रही है। अभी तक किसानों ने दस किस्तें हासिल कर ली। अब ग्यारहवीं किस्त जारी करने के लिए केंद्र सरकार ने किसानों से पहले के वाई सी की औपचारिकताएं पूरी करने के लिए कह दिया है। इससे सरकार ये भी पता लगा सकेगी कि कौन किसान और बागवान किसान सम्मान निधि के लिए पात्र और कौन नहीं है। अठारह सौ करोड़ से लगेंगे स्मार्ट मीटर, शिमला धर्मशाला के बाद बाकी शहरों में शुरू होगा अभियान। हिमाचल प्रदेश में स्मार्ट मीटर योजना का खाका तैयार हो गया है। इस योजना को अठारह सौ करोड़ रुपए से अमली जामा पहनाया जाएगा। इस बारे में केंद्र सरकार को प्रोजेक्ट की फाइल भेज देगी और इसकी मंजूरी के बाद बिजली बोर्ड इन मीटर लगाने का ठेका निजी कंपनी को देगा। जो कंपनी टेंडर हासिल करेगी उसे रेंट के तौर पर प्रति स्मार्ट मीटर भुगतान बिजली बोर्ड की तरफ से किया जाएगा। इस भुगतान के लिए बोर्ड ने केंद्र सरकार से मदद मांगी है। केंद्रीय यूनियनों की कॉल पर हिमाचल में हड़ताल, सीटू ने बोला केंद्र राज्य सरकार पर हमला। केंद्रीय ट्रेड यूनियन के आह्वान पर kullu सहित जिला के विभिन्न ब्लॉक में केंद्र राज्य सरकार के खिलाफ सीटू, किसान सभा, जनवादी महिला संघ सहित अन्य यूनियनों ने धरना प्रदर्शन किया। इसके जरिए महंगाई, बेरोजगारी, श्रम कानून खत्म करने, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम निजी हाथों को सौंपने का विरोध किया। सीटू नेताओं ने कहा कि मोदी सरकार की जन विरोधी नीतियों के कारण देश में व्यापक बेरोजगारी, महंगाई व कृषि पर संकट बढ़ता जा रहा है। एक और सरकार गैस, पेट्रोल, डीजल व अन्य आवश्यक वस्तुओं पर टैक्स बढ़ाकर आम जनता पर आर्थिक बोझ डाल रही है। हिमाचल में आम आदमी पार्टी की एंट्री पर मुकेश अग्निहोत्री बोले, हिमाचल में पहाड़ी टोपी चली, इसका कोई विकल्प नहीं। नेता प्रतिपक्ष मुकेश अग्निहोत्री ने कहा कि हिमाचल प्रदेश में पहाड़ी टोपी चली, इसका ना कोई विकल्प था और ना ही भविष्य में होगा। मुकेश ने पंजाब में बड़ी जीत दर्ज करने वाली आम आदमी पार्टी की प्रदेश में बड़ी सक्रियता पर तंज कसा। उन्होंने कहा कि प्रदेश की जनता परंपरागत तरीके से मतदान करेगी और पंजाब में जीती पार्टी की सरसराहट चंद दिनों में शांत हो जाएगी। उन्होंने कहा कि Congress और भाजपा को छोड़कर आम आदमी पार्टी में भी लोग जा रहे हैं जो टिकट के लिए लाइन में लंबे समय से लगे थे, लेकिन उनकी बात नहीं बन पाई। उन्होंने मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री को अब रिलैक्स करना चाहिए। आने वाला समय ही ऐसा है, जिस प्रकार चार साल सरकार चलाई गई है उसका नतीजा होगा कि भाजपा को शासन से हटाना होगा।
मुख्यमंत्री कह रहे कि भाजपा चार राज्यों में चुनाव जीती है, उन्हें ये भी याद रखना होगा कि वे प्रदेश में चार उपचुनाव हारे भी है। उन्होंने कहा कि पिछले चार साल में प्रदेश में शराब ठेके नीलाम तक नहीं हुए है। ऐसे प्रदेश के खजाने को एक हजार करोड़ रुपए की चपत लगी है। हिमाचल में ग्रीष्मकालीन स्कूलों में अप्रैल की छुट्टियों पर संशय। हिमाचल प्रदेश के ग्रीष्मकालीन स्कूलों में एक से चार अप्रैल तक छुट्टियां देने को लेकर संशय बना हुआ है। हर वर्ष नया शैक्षणिक सत्र शुरू होने से पहले स्कूलों में एक से चार अप्रैल तक छुट्टियां दी जाती रही है। इस बार एक अप्रैल को प्रधानमंत्री परीक्षा पर चर्चा करेंगे। इसका प्रसारण सभी स्कूलों में किया जाना। इसके अलावा बोर्ड कक्षों की भी परीक्षाएं जारी है। ऐसे में शिक्षा विभाग ने इस वर्ष एक से चार अप्रैल तक छुट्टियां नहीं देने की योजना बनाई है। एक दो दिन के भीतर सरकार से चर्चा करने के बाद इसको लेकर स्थिति स्पष्ट होगी। हिमाचल में खरबों का कर्ज, फिर भी मुख्य सचिव के लिए खरीदी पैंतालीस लाख रुपए की कैमरी गाड़ी। हिमाचल प्रदेश की आर्थिक बदहाली और खरबों की कर्जदारी के बावजूद मुख्य सचिव के लिए लगभग पैंतालीस लाख रुपए की कैमरी हाइब्रिड गाड़ी खरीदी गई है। मामले का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका है। इस मामले को पूर्व एच ए एस अधिकारी बी आर कोंडल ने उठाया। कोंडल ने आरोप लगाया कि बजट पेश करने से कुछ दिन पहले ही इस गाड़ी को खरीदा गया है। कोंडल पूर्व में मंडी जिला में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के संघ संचालक रह चुके हैं। उनकी कुछ दिन पहले आम आदमी पार्टी के हिमाचल प्रदेश के प्रभारी सत्येंद्र जैन से भेंट हुई है। लू चलने से हिमाचल के मैदानी जिलों में बड़ी परेशानी। ऊना में सैंतीस दशमलव आठ डिग्री पहुंचा अधिकतम तापमान। हिमाचल प्रदेश में मौसम गर्म होती मैदानी क्षेत्रों में लू चलना शुरू हो गई है। सोमवार को ऊना, बिलासपुर, हमीरपुर, kangra जिले के कई क्षेत्रों में लू चलने से लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ा। ऊना में इस सीजन का सबसे गर्म दिन रिकॉर्ड हुआ है। यहाँ अधिकतम तापमान सैंतीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस पहुंच गया है। मंगलवार को भी प्रदेश के मैदानी और मध्य पर्वतीय दस जिलों में लू चलने की चेतावनी जारी हुई है। एक अप्रैल तक पूरे प्रदेश में मौसम साफ बने रहने का पूर्वानुमान है। राज्य स्तरीय बैंक समिति की बैठक, मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना के उनतीस सौ प्रस्तावों को बैंकों की मंजूरी। राज्य स्तरीय बैंक समिति एस एल बी सी की एक सौ तिरसठवीं बैठक सोमवार को संयोजक यूको बैंक की ओर से शिमला में आयोजित की गई। बैठक की अध्यक्षता निदेशक और सी ई ओ यूको बैंक सोमा शंकर प्रसाद और मुख्य सचिव हिमाचल सरकार राम सौभग सिंह ने की। सोमा शंकर प्रसाद ने बैंकों द्वारा प्रदेश के वित्तीय उत्थान में किए जा रहे सहयोग की सराहना करते हुए बताया कि मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना में वर्ष दो हजार इक्कीस बाईस के लिए रखे गए तीन हजार ऋण प्रस्तावों के लक्ष्य के विपरीत उनतीस सौ प्रस्तावों को स्वीकृत करने की उपलब्धि प्राप्त कर ली है। बैंकों ने आश्वासन दिया कि वे इकतीस मार्च से पहले इस अंतराल को पूरा कर लेंगे।
महंगाई की मार, दो महीने में प्रति क्विंटल तीस फीसदी तक बढ़ गई सरिया के दाम। हिमाचल प्रदेश में मकान बनाना बहुत महंगा हो गया है। यहाँ सरिया, सीमेंट, रेत, बजरी आदि के रेट एकाएक बढ़ गया है। दो महीने के भीतर सरिया के रेट प्रति क्विंटल तीस फीसदी तक बढ़ गया है। राजधानी शिमला के ऊपरी क्षेत्रों में सरिया के दाम जी एस टी जोड़कर आठ हजार छह सौ रुपये से लेकर आठ हजार आठ सौ रुपये तक पहुंच गया है। सीमेंट के रेट भी बढ़कर चार सौ पैंसठ रुपये प्रति बैग हो गया है। यही हाल प्रदेश के अन्य हिस्सों के दुर्गम क्षेत्रों तक तो सरिया बहुत ही महंगा पहुंच रहा है। स्क्वायर पाइप का दाम दस हजार रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच चुका है। पिछले दो महीनों में सरिया के रेट ने करीब दो हजार रुपये की वृद्धि के साथ अपना रिकॉर्ड बनाया है। पिछले एक साल में करीब चौबीस सौ से पच्चीस सौ रुपये तक की बढ़ोतरी हो चुकी है। दो साल में सरिये के रेट करीब साढ़े तीन हजार से अड़तीस सौ रुपये तक पहुंच चुके हैं। सीमेंट के रेट में भी यही स्थिति है। दो साल पहले जहां सीमेंट चार सौ दस रुपये प्रति बैग के हिसाब से मिल रहा था, वे अब चार सौ पैंसठ रुपये में पहुंच चुका है। हिमाचल में स्पेशलिस्ट डॉक्टर रोटेशन पर घर द्वार देंगे स्वास्थ्य सेवाएं, cabinet में होगा फैसला। हिमाचल प्रदेश में स्पेशलिस्ट डॉक्टर मरीजों को घर द्वार स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध करवाएंगे। स्वास्थ्य विभाग में मोबाइल एम्बुलेंस चलाने का प्लान तैयार किया जा रहा है। ये एम्बुलेंस प्रदेश के अड़सठ विधानसभा क्षेत्रों में चलाई जाएगी। इनमें स्पेशलिस्ट डॉक्टरों के अलावा फार्मासिस्ट और नर्सें भी तैनात होगी। रोटेशन में स्टाफ सेवाएं देगा। एक सप्ताह के बाद एम्बुलेंस में स्टाफ को बदला जाएगा। मोबाइल एम्बुलेंस खरीदने का मामला cabinet की बैठक में लाया जाएगा। स्वास्थ्य विभाग का कहना है कि इस योजना के शुरू होने से जहां जहां मेडिकल कॉलेज और अस्पतालों में मरीजों को कम भार पड़ेगा, वहीं लोगों को घर द्वार पर बेहतर सुविधाएं उपलब्ध हो सकेगी। भाजपा छह अप्रैल से हिमाचल में चलाएगी महासंपर्क अभियान। हिमाचल प्रदेश में भाजपा छह अप्रैल को पार्टी की स्थापना दिवस के अवसर पर महासंपर्क अभियान चलाएगी। इस कड़ी में पार्टी स्थापना दिवस के अवसर पर प्रदेश के सभी अड़सठ विधानसभा क्षेत्रों में मंडल स्तर पर कार्यक्रम आयोजित करेगी, जिसमें त्रिदेवों को पार्टी किट वितरित की जाएगी। छह अप्रैल को पार्टी अपने स्थापना दिवस पर प्रदेश के हर घर तक पहुंचने का प्रयास करेगी। इसके तहत इस किट को सभी पार्टी कार्यकर्ताओं तक पहुंचाया जाएगा। पुलिस भर्ती की लिखित परीक्षा से पहले सब इंस्पेक्टर के बेटे ने फंदा लगाकर दी जान। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में पुलिस भर्ती परीक्षा से कुछ घंटे पहले बीस वर्षीय युवक ने घर के बाथरूम में दुपट्टे से फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली है। फंदा लगाने वाला गौरव कुमार जतोग का रहने वाला था। गौरव के पिता हिमाचल पुलिस में सब इंस्पेक्टर है। बताया जा रहा है कि परीक्षा से पहले युवक तनाव में था। घटना बीते रविवार सुबह की है। पुलिस को सुसाइड नोट नहीं मिला है। मामले की जांच शुरू कर दी है।